नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube चैनल में। और दोस्तों, आज की ये वीडियो ख़ास तौर पर उन लोगों के लिए है जिनका पेट हमेशा ख़राब रहता है और जिनका खाना अच्छी तरीके से जल्दी जल्दी डाइजेस्ट नहीं हो पाता है। तो दोस्तों, कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं जिनको खाने से आपका पेट हमेशा स्वस्थ रहेगा, क्योंकि दोस्तों सेहत का सीधा संबंध पेट के स्वास्थ्य से ही होता है और यह तभी सही रह सकता है जब हमारा खान पान ठीक हो। इसके लिए डाइट में हल्की फुल्की और जल्दी पचने वाली चीज़ों को अगर आप शामिल करेंगे तो आपका पेट कभी भी अपसेट नहीं होगा और पेट हमेशा स्वस्थ रहेगा। तो पेट के लिहाज से कौन सी चीज़ें सबसे बेहतर होती है जिनको खाने की वजह से पेट हमेशा स्वस्थ रहता है, उन चीज़ों की अधिकतर जानकारी अधिकतर लोगों के पास नहीं होती है। तो आज की इस वीडियो में हम आपको उन्हीं चीज़ों के बारे में बताने वाले हैं। तो दोस्तों, वीडियो अच्छी लगती है तो इसको लाइक करें, शेयर करें और अगर आप लोग नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर किया करें ऐसी ही अच्छी अच्छी न्यूज़ के लिए। तो चलिए दोस्तों, बताते हैं वो चीज़ें कौन-कौन सी है। दोस्तों, सेहत को लेकर दही के फ़ायदे तो जग जाहिर है। दही में अजवाइन डालकर अगर खाते हैं तो कब्ज दूर होती है। पेट की बीमारियों से परेशान होने वाले लोग अगर अपनी डाइट में प्रचुर मात्रा में दही को शामिल करेंगे तो उनके लिए काफ़ी अच्छा होगा। दोस्तों, इसमें अच्छे बैक्टीरिया पाए जाते हैं जो पेट की बीमारी को ठीक करते हैं। इसके अलावा केले में कार्बोहाइड्रेट पर्याप्त मात्रा में पाया जाता है जो खून को बढ़ाने के साथ ही शरीर में ताकत को भी देता है। दोस्तों, पेट में इन्फेक्शन होने पर केला खाने की भी सलाह दी जाती है और पेट के लिए भी केला बहुत बढ़िया होता है। दोस्तों, अगली चीज़ आती है हरी पत्तेदार सब्जियां। दोस्तों, हरी पत्तेदार सब्जियों में आयरन भरपूर मात्रा में होता है और इस वजह से बढ़ते बच्चों और गर्भवती महिलाओं को इनका सेवन खास तौर पर करना चाहिए। दोस्तों, ये सब्जियां आसानी से पच जाती है और इन्हें खाने से पेट भी आपका साफ सुथरा रहता है। दोस्तों, अगली चीज़ जो है वो है सेब। जी हाँ दोस्तों, एक सेब रोज खाओ और डॉक्टर से निजात पाओ, यानी कि an apple a day keeps doctor away, ये कहावत सभी ने सुनी है। दोस्तों, सेब के लिए ये कहावत बिल्कुल सटीक है क्योंकि इसमें potassium, vitamin A, phosphorus, vitamin C और कई प्रकार के मिनरल्स सेब में पाए जाते हैं। ये पेट की समस्याओं को कम करने में बहुत ही हेल्पफुल होते हैं, तो आप सेब का भी सेवन जरूर करें। दोस्तों, अगली चीज़ आती है ब्राउन राइस। जी हाँ, ब्राउन राइस में पाए जाने वाले घुलनशील फाइबर रक्त में एलडीएल कोलेस्ट्रॉल को कम करने में मददगार होते हैं। अगली चीज़ आती है चुकंदर। दोस्तों, चुकंदर पाइल्स के रोगियों के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद होता है। चुकंदर का जूस पीलिया, हेपेटाइटिस और उल्टी के उपचार में भी बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होता है, इसलिए चुकंदर का भी सेवन आप लोग कर सकते हैं।
दोस्तों, अगली चीज़ आती है दलिया। जी हाँ, फाइबर, खनिज और विटामिन से भरपूर होता है दलिया। यह मैग्नीशियम, आयरन और फास्फोरस का बहुत ही बढ़िया सोर्स है। दोस्तों, रिसर्च यह बताती है कि कब्ज को दूर करने के साथ ही यह पेट के कैंसर के होने के खतरे को भी कम करता है। दलिया हर तरीके से एक स्वस्थ आहार है पेट को स्वस्थ रखने के लिए, इसलिए आप चाहे तो दलिए का सेवन भी कर सकते हैं। तो दोस्तों, कुल मिला के ये ऐसी चीज़ें हैं जो कि पेट को बहुत ज़्यादा लोगों के पेट को काफ़ी सूट करती है और पेट का स्वास्थ्य इन चीज़ों से सही रहता है। आप इन चीज़ों का ट्राई कर सकते हैं। अगर आपको खाना जल्दी नहीं पचता है, पेट हमेशा अपसेट रहता है, तो इन चीज़ों का सेवन करके आप पेट की सारी खामियों को दूर कर सकते हैं। तो दोस्तों, यही थी हमारी आज की एक बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी आप सभी लोगों के लिए। उम्मीद करता हूँ वीडियो और जानकारी आपको पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो और जानकारी अच्छी लगी है तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अगर आप लोग नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबाएँ। धन्यवाद दोस्तों।